बढ़वानी कलेक्टर ओफिस बैंकर्स और जिला प्रशासन की बैठक हुई जिसमें भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही प्रधान मंत्री किसान सम्मान योजना के सभी पात्र लाबार्तियों को इस योजना का लाब मिले इस पर चर्चा हुई किसानों के लिए किसान सम्मान योजना पर विशेश अभियान चलाया जा रहा है इस योजना में शत प्रतिशत किसानों को उक्त योजना का लाब दिया जाए यहाबात कलेक्टर अमित तोमर ने गुरवार को जिलास्तरिय बैंकर्स वा आरसेटी सलाकार समीती की बैठक में कह के शाखा प्रबंदक मौजूद थे कलेक्टर ने बताया कि इस योजना से छूटे हुए किसानों को के सिसी के लिए प्रुचसाहित करने गाउं के सरपंच सुवसायता समू की महिलाओं बैंक सकी का भी सयोग लिया जा रहा है अभियान की तहत ऐसे किसान जिनका किसान क्रे कि अज दिनाम तक एक लाग नहोजार पात्र किसानों को डाटा हम अप्रोड कर चुके हैं और निरंतर प्रकिया आगे चल रहे हैं जितने भी पात्र किसान हैं प्रयास ही है कि उन सबका डाटा शीगरती शीगर का अप्रोड हो जाए हमारे हाँ वनादिकार बट्टा-धार जिनके डाटा भी हम लोग अप्रोड कर रहे हैं वह शीग रही इसकारवाई को पूर्ण कर रहे हैं बैटक में लीड बैंक मैनेजर एसके प्रसाद के साथ नाबाट के एसके रामटे के उपसंचालक क्रशी के एस खपेडिया सहित समस्त बैंकों के शाखा प्रबंदक उपस्तित थे बढ़वानी से हर्शत सोनी की रिपोर्ट अगर अब तक वो किसान क्रेड कार्ट से बंचित हैं उनको सत प्रतिसत इस अभ्यान में जोड़ना है और यह अभ्यान भारत सकार द्वारा आठ फरवरी से स्टार्ट की गई है जो तेज फरवरी तक चली इस अभ्यान में चार मुख बिंदू हैं पर कभर किया रहा है कि पहले वैसे किसान जो किसान संभान निदी योजना के बेनिफिसरी लाभार्थी तो हैं परन्तों अब तक के सी का सुविधा नहीं प्राप्त कर पाए हैं उनको इसमें जोड़ा जाएगा दूसरे वैसे किसान जिनकी के सी लिमिट जितनी अभी है अ उनको इस वर चालू किया जाएगा और चौथे बहुत महत्रपुन किया गया है किसान क्रेट कार्ड स्कीम बहुत पहले से चल रही है भारत सरकार के द्वारा चलाएगे नावाट के थुरू उसमें तीन लाग तक केसी सी के धारक हमारी किसान भाई हैं जिन्होंने अगर ज इस वर किया गया है